Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस करेंगे शिवाजी के प्रशासन के बारे में या मराठा प्रशासन के बारे में बात करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे आते हैं और यदि इन केस आप एग्जाम नहीं भी दे रहे हैं तो भी आपको देखना चाहिए, बिकॉज ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। वेल देखिए, शिवाजी की बात करें, एक महान प्रशासक तो थे ही, साथ में उन्होंने प्रशासन को बेहतर करने के लिए, बहुत ही साउंड बनाने के लिए इन्होंने एक सिस्टम बनाया था, that is called council of ministers. In council of minister को, मतलब इनकी जो मंत्री परिषद है, इसको बोलते थे अष्ट प्रधान। तो यहाँ बेसिकली आठ मुख्यमंत्री होते थे, मतलब मुख्यमंत्री नहीं कहूँगा, आठ मेन मंत्री होते थे जो एक प्रकार से गवर्नमेंट को बेहतर तरीके से प्रबंधन करते थे। और यहाँ पर जो राजा थे, मतलब एक प्रकार से आप कह सकते हैं छत्रपति, इनका बहुत ही महत्वपूर्ण रोल था। तो आप जानते हैं कौन कौन से मंत्री थे। आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रॉपर तरीके से आठ मंत्री यहाँ बैठे हुए हैं और इनके बीच में छत्रपति शिवाजी बैठे हुए हैं। तो इनका जो सभी का सजेशन होता था और उसके सजेशन के हिसाब से पूरे साम्राज्य को चलाया था। अब इसमें आज प्रधान में कौन से डिपार्टमेंट को कौन से मंत्री संभालते थे ये आपको जरूर पता होना चाहिए। जैसे पेशवा की बात करें, ये वित्त डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है। साथ में जो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन है, मतलब प्रशासन है, इसको संभालने का काम जो है पेशवा करते थे और बाद में इनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया, मतलब ये प्रधानमंत्री बन गए। तो पेशवा की पोस्ट बाद में काफी महत्वपूर्ण हो गई थी। सर ए नौबत की बात करें, ये बेसिकली सेनापति होते थे और मिलिट्री कमांडर एक प्रकार से कह सकते हैं आप इनको। तो ये जितना भी मिलिट्री डिपार्टमेंट है इसको संभालने का काम सर ए नौबत करते थे, जिन्हें सेनापति बोलते हैं। अमात्य की बात करें, इनको अकाउंटेंट जनरल बनाया था, तो पूरा अकाउंट की जो सारी जानकारी मेंटेन करना, उसमें जो सजेशंस हैं वो देना अमात्य काम था। वकनवीस की बात करें, वकनवीस की पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट भी प्रॉपर तरीके से बनाया गया था। जैसे एज ऑफ नाउ इंडिया में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग होती है, रा होती है, ऐसे कुछ महत्वपूर्ण बॉडीज होती हैं, वैसे ही पहले वकनवीस होते थे जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को देखते थे। सचिव की बात करें, करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट देखते थे। सुमंत की बात करें, जो सेरेमनीज होती हैं, जो भी Maratha Administration में, मराठा प्रशासन में जो भी सेरेमनीज होती थी उसको कैसे मैनेज करना है, इसका काम सुमंत का था। न्यायाधीश की बात करें, इनको न्याय विभाग दिया गया था। और सबसे महत्वपूर्ण है पंडित राव की बात करें तो जो भी चैरिटीज हैं या जो भी धार्मिक प्रशासन है उसको मैनेज करने का काम पंडित राव का था। तो ये बेसिकली अष्ट प्रधान के रूप में जाने जाते थे। नाउ अब यहाँ पे ये तो रहा। नाउ पेशवा की बात करें या किसी भी और मंत्रियों की बात करें तो बहुत सारी चीजें जो हैं शिवाजी एडमिनिस्ट्रेशन में, शिवाजी के प्रशासन में दक्कन सल्तनत से ली गई थी। दक्कन सल्तनत का प्रभाव काफी ज्यादा मिलता है। अब इससे रिफ्लेक्शन ये मिलता है कि जो पेशवा है, ये जो नाम दिया गया था ये पर्शियन टाइटल है और वहां से लिया गया, तो आप सोच सकते हैं कि दक्कन सल्तनत का काफी ज्यादा प्रभाव था। इसके अलावा यदि हम राजस्व कलेक्शन की बात करें, रेवेन्यू सिस्टम की बात करें, तो यहाँ पे शिवाजी ने इस चीज को फॉलो किया था। मलिक अंबर, मलिक आम्बेर जो है अहमदनगर के, उनके बहुत सारे जो प्रोविजंस हैं इसको फॉलो किया गया था। और लैंड को मेजर करने के लिए, मतलब भूमि के मापन करने के लिए जो यूनिट मानी गई थी वो थी काठी। काठी की बात करें, ये एक मेजरिंग रॉड होती थी और जिस काठी के हिसाब से मापा जाता है कि हाँ ये ज़मीन की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, है ना।
अब यहाँ पे देखिए तो लैंड की बात करें, जमीन की बात करें तो जमीन को तीन प्रकार में बांटा गया था। एक तो पैडी फील्ड्स, मतलब धान की जो जमीन है जहाँ पे धान की खेती होती है, गार्डन लैंड्स मतलब गार्डनिंग जहाँ होती है, और हिली ट्रैक्स। तो ये चार तीन प्रकार की जमीन थी और तीनों प्रकार की जमीनों से अलग अलग तरीके से टैक्स वसूले जाते थे। मतलब जहाँ पे ज़्यादा उत्पादन था, जहाँ ज़्यादा बेनिफिट था, वहाँ ज़्यादा टैक्स लग रहा था, जहाँ कम उत्पादन है वहाँ पे कम टैक्स लग रहा था। अब यहाँ पे देखना है आप लोगों को, Maratha Administration में जो देशमुख और कुलकर्णी होते थे, इनका जो पावर काफी ज्यादा था वो कम कर दिया गया था। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण बात नोट करने वाली बात है। और साथ में इन्होंने इस राजस्व कलेक्शन करने के लिए प्रॉपर तरीके से कारकुन्स को अपॉइंट किए थे। ये कारकुन्स एक अधिकारी होते थे और याद रखिए ये बहुत सारे जो लोग हैं ये ऑफिशियल सैलरी बेस होते थे। चौथ और सरदेशमुखी मराठा प्रशासन में एक बहुत ही महत्वपूर्ण टर्म है। अब ये टैक्स कलेक्शन किससे किया था, ये क्वेश्चन एग्जाम पूछा जाता है। याद रहे चौथ और सरदेशमुखी ये मराठा प्रशासन में तो इस्तेमाल होता था, लेकिन मराठा साम्राज्य में चौथ और सरदेशमुखी नहीं वसूली जाती थी। मराठा किंगडम के लिए नहीं था, बल्कि ये मराठा के आसपास का जो रीजन था, जैसे मुगल एम्पायर है या दक्कन सल्तनत है, मतलब आसपास के रीजन में चौथ और सरदेशमुखी वसूली जाती थी। मतलब एक प्रकार से ये वसूली है। मराठा साम्राज्य में तो उनका खुद का सिस्टम था, लेकिन चौथ और सरदेशमुखी जो है आसपास के रीजन से वसूले जाते थे। चौथ क्या था? चौथ का मतलब है कि जितना भी रेवेन्यू कलेक्शन है, जितना भी राजस्व कलेक्शन होता है लैंड का, उसका एक चौथाई मराठाओं को पे करना पड़ता था। क्यों पे करना पड़ता था? यदि आप मराठाओं की रेट, मतलब मराठा आपके आपके साम्राज्य में आके लूटपाट ना करें तो आपको चौथ पे करना पड़ता था। दूसरी बात, सरदेशमुखी की बात करें तो यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको टेन परसेंट और पे करना पड़ता था। तो ये उन क्षेत्रों को दस परसेंट और पे करना पड़ता था जहां पे मराठा क्लेम करते थे कि उनका वंशानुगत अधिकार है, मतलब एक प्रकार से हेरिडिटरी राइट्स है, तो वहां पर सरदेशमुखी दस परसेंट और ही पे करना पड़ता था। तो चौथ और सरदेशमुखी जो है मराठा साम्राज्य के लिए नहीं था, बल्कि मराठा के आसपास के साम्राज्य से मराठा कलेक्ट करते थे, जैसे जो दक्कन सल्तनत है या मुगल एम्पायर है, वहां से ये इसलिए वसूलते थे जिससे कि वहां के लोग चाहें, मतलब एक प्रकार से वहां पे लूटपाट ना करें, इसलिए उन्हें पे करना पड़ता था। नाउ अगला पॉइंट यहाँ पे शिवाजी की बात करें, मिलिट्री जीनियस तो थे ही, आप लोग जानते हैं इनके बारे में, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है इन्होंने अपनी प्रॉपर तरीके से रेगुलर आर्मी मेंटेन की थी और कोई छोटी मोटी नहीं, तीस हजार से लेकर चालीस हजार कैवलरी थी और इसको सुपरवाइज करने के लिए प्रॉपर जगह जगह हवलदार अपॉइंट किए गए थे। नाउ यहाँ पे देखें तो इनकी सबकी फिक्स सैलरी थी, मतलब इन्हें फिक्स सैलरी में रखा गया था। और इसके अलावा यहाँ पर दो डिवीजन बनाए गए थे। कैवलरी में देखा है तो यहाँ पे एक बारगीर होते थे। बारगीर की बात करें, ये इनको पे करने का काम जो है राज्य करता था, राज्य सरकार। और इसके अलावा एक और प्रकार की कैवलरी थी जिसका नाम है सिलादार। सिलादार की बात करें तो इनको पे करने का काम नोबल्स करते थे, मतलब जो उनके नोबल्स होते थे, मतलब उनके दरबारी जो होते थे, उनमें जो लोग मेंटेन करते थे अलग तरीके से कैवलरी, उन्हें बोलते थे सिलेदार। और सिलेदार का जो खर्चा है ये पूरा का नोबल्स पे करते थे, लेकिन बारगीर की बात करें इनका खर्चा राज्य सरकार पे करती थी। इन्फेंट्री की बात करें, यहां पर जो मावली, मावली मतलब जो फुट सोल्जर्स हैं, इनका भी बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल था। और इसके अलावा शिवाजी जो हैं वो उन्होंने प्रॉपर तरीके से जो जल सेना है उसको भी मेंटेन किया था, मतलब इनका पूरा नवल पावर भी था।
एक फोर्ट जो होते हैं, जो किले होते हैं, उनका किसी भी राज्य के मिलिट्री ऑपरेशन में एक बहुत ही बड़ा रोल होता है। और उसी तरह यहाँ पर शिवाजी के एडमिनिस्ट्रेशन में भी लगभग 240 फोर्ट्स बनाए गए थे, 240 किले बनाए गए थे जगह जगह, जिससे चीज़ों को प्रॉपर तरीके से मेंटेन करने में आसानी हो, प्रशासन को बेहतर प्रबंधन करने में आसानी हो। और इस फोर्ट्स को मैनेज करने के लिए प्रॉपर तरीके से तीन ऑफिसर्स को, तीन अधिकारियों को अपॉइंट करते थे और ये तीनों अधिकारी जो है इक्वल रैंक होते थे। तो इन चीज़ों को मैनेज करने के लिए प्रॉपर तरीके से तीन अधिकारियों को अपॉइंट किया गया था हर एक फोर्ट के लिए। शिवाजी की बात करें तो ये कॉन्स्ट्रक्टिव जीनियस तो थे ही। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि इनका जागीरदार, पहले जागीरदार थे और जागीरदार से जो छत्रपति का ट्रांजिशन था ये काफी एक्सेप्शनल था। इनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। शिवाजी का जो प्रशासन प्रबंधन है वो अपने आप में काफी यूनिक था। अब यहाँ पे देखें तो ये एक डेयरिंग सोल्जर कहते हैं आप इनको, और साथ में एक ब्रिलियंट प्रशासक कह सकते हैं। तो शिवाजी के बारे में देखा है तो कितनी प्रशंसा करें कम है, बिकॉज इनका जो प्रबंधन है वो काफी एक्सेप्शनल था। तो ये रहा हमारा शिवाजी के प्रशासन के बारे में। वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइए। और सबसे महत्वपूर्ण है हमारे जो बैच कोर्सेज लॉन्च हुए हैं, आप उन बैच कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। बैच कोर्सेज ज्वाइन करने के लिए आप कॉल कर सकते हैं इस दिए हुए नंबर पे। तो चलिए मुलाकात करते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। इसके अलावा हमारे जो नए फ्रेंड्स हैं वो learn services नाम का हमारा Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर क्लासेस की इन्फॉर्मेशन हर एक दिन शेयर की जाती है, तो आप इससे भी हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।